दोस्तों, मैं हूं dr musharraf husain और आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने channel healthy health forever पे। आज के वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे कि क्या शुगर के मरीज गुड़ खा सकते हैं या नहीं। इसके साथ ही हम जानेंगे कि क्यों है ये मान्यता कि गुड़ खाना चीनी के मुकाबले ज्यादा फायदेमंद होता है। पहले बात करते हैं गुड़ के फायदे के बारे में। गुड़ में प्राकृतिक रूप से आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और जिंक जैसे मिनरल्स होते हैं जो शरीर के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। इन मिनरल्स की कमी शुगर के मरीजों में भी अक्सर पाई जाती है। गुड़ आयरन की अच्छी स्रोत है जो खून में हीमोग्लोबिन के बढ़ाने में मदद करता है। इससे शरीर को एनर्जी भी मिलती है और गुड़ खाने से थकान भी कम होती है। अगर गुड़ खाने के फायदे हैं तो क्या गुड़ खाने के कुछ नुकसान भी होते हैं? तो देखिए, ध्यान देने योग्य बात यह है कि गुड़ में शुगर तो होता ही है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि गुड़ को पूरी तरह से शुगर के मरीजों के लिए हानिकारक माना जाए। रियलिटी यह है कि गुड़ चीनी के मुकाबले एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा अच्छी खासी होती है। लेकिन जब बात डायबिटीज की आती है तो हमें चीनी और गुड़ दोनों को समझदारी से इस्तेमाल करना चाहिए। गुड़ और चीनी दोनों ही कार्बोहाइड्रेट्स हैं और दोनों में ग्लूकोज की बहुत अच्छी मात्रा होती है। जब हम गुड़ खाते हैं तो यह हमारे शरीर में तेजी से टूटता है और ग्लूकोज में बदल जाता है। यह ग्लूकोज खून में मिलकर ब्लड शुगर के लेवल को बढ़ा देता है और गुड़ खाने से ब्लड शुगर में अचानक से वृद्धि हो सकती है, जो डायबिटीज के मरीजों के लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो फिर वापस अपने सवाल पर आ जाते हैं कि क्या शुगर के मरीज गुड़ खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। देखिए, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो गुड़ का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो काफी हाई होता है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स ये बताता है किसी भी भोजन का या फल का कि कोई भी खाद्य पदार्थ खाने के बाद कितनी तेजी से ब्लड शुगर का लेवल बढ़ जाता है। इसलिए शुगर के मरीजों को गुड़ के परहेज करने की सलाह दी जाती है क्योंकि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफी हाई है। तो फिर क्या शुगर के मरीजों को गुड़ बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए? नहीं, ऐसा भी नहीं है, वो खा सकते हैं लेकिन मात्रा में सावधानी बरतनी होगी। फिर दूसरा सवाल ये उठता है कि अगर शुगर के मरीज गुड़ खा सकते हैं तो फिर कितनी मात्रा में खा सकते हैं? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें गुड़ के ग्लाइसेमिक इंडेक्स के साथ-साथ गुड़ के ग्लाइसेमिक लोड को भी जानना होगा। ग्लाइसेमिक लोड का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि कोई भी भोजन खाना खाने के बाद ब्लड शुगर कितनी बढ़ाता है, जबकि ग्लाइसेमिक इंडेक्स बताता है कि कितनी तेजी से बढ़ाता है, और ग्लाइसेमिक लोड जो है वो बताता है कि भाई कितनी शुगर बढ़ाता है किसी भोजन को खाने के बाद। तो ग्लाइसेमिक लोड एक सिंपल फॉर्मूले से कैलकुलेट किया जा सकता है। उसके लिए हमें गुड़ की एक सर्विंग में मौजूद कार्बोहाइड्रेट की मात्रा और गुड़ के ग्लाइसेमिक इंडेक्स का पता होना चाहिए। गुड़ का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो हम जानते हैं करीब 70-75 के आसपास होता है और गुड़ की करीब एक सामान्य सर्विंग में अगर हम 10 ग्राम गुड़ की बात करते हैं तो उसमें 9.8 ग्राम कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज होता है। तो गुड़ का ग्लाइसेमिक लोड होगा 70, जो इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, इंटू 9.8, इसके अंदर जितने ग्राम ग्लूकोज है और उसको अगर 100 से हम डिवाइड कर देते हैं तो ये आता है 6.9। अब एक ध्यान देने वाली बात यह भी है कि ऐसे भोजन जिनका ग्लाइसेमिक लोड 10 से अधिक होता है वो शुगर के मरीजों के लिए नुकसानदेह माने जाते हैं। तो फिर इस हिसाब से तो गुड़ का ग्लाइसेमिक लोड 6.5 है जो काफी कम है, तो शुगर के मरीजों को ये खा लेना चाहिए और इससे उनको कोई नुकसान भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए आपको गुड़ की क्वांटिटी पर ध्यान देना होगा और इसलिए ग्लाइसेमिक लोड निकालना होता है। तो अगर शुगर के मरीज गुड़ की अधिक मात्रा खा लेते हैं तो उनके लिए नुकसान का सौदा हो सकता है। इसलिए अगर शुगर के मरीजों को गुड़ खाना ही है तो वो एक दिन में 10 ग्राम से ज्यादा गुड़ ना खाएं और चीनी तो बिल्कुल ना खाएं। हालांकि देखिए 10 ग्राम चीनी का ग्लाइसेमिक लोड 6.5 होता है, जबकि दस का जबकि 10 ग्राम गुड़ का जो ग्लाइसेमिक लोड है वो 6.9 होता है। इस हिसाब से तो गुड़ खाने से चीनी खाने के मुकाबले शुगर तेजी से बढ़ेगी, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन गुड़ के अंदर फाइबर, विटामिन, मिनरल्स भी होते हैं, इसलिए गुड़ को चीनी से बेहतर माना जाता है। हालांकि ये शुगर तेजी से बढ़ा सकता है। तो डायबिटीज के मरीजों को इनका सेवन बड़े ध्यान से करना चाहिए और अपने ब्लड शुगर को कंट्रोल रखने के लिए सारी सावधानियां बरतनी चाहिए। अगर आपको मीठा खाने की इच्छा होती है तो आप कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले दूसरे नेचुरल सोर्सेज से फल चूज कर सकते हैं या मीठी चीजें चूज कर सकते हैं, जिससे आपका ब्लड शुगर कम बढ़ेगा। तो आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी उपयोगी लगी होगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ ले और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।